Hello everyone, welcome back to your own channel Treasure of knowledge. Students, आज की इस वीडियो में आपको एक और Latest Update प्रोवाइड कराने वाला हूं जो कि हमारी कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षा से रिलेटेड है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले आप इस हेडिंग को जरा ध्यान से पढ़ लीजिए। देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि 10वीं और 12वीं की परीक्षा के प्रवेश पत्र जारी, 136 सेंटर बढ़ाए गए, 17.5 लाख स्टूडेंट देंगे एग्जाम। मतलब ये बात तो मैंने आपको पहले भी बताई थी, बता दी थी कि आपके जो एडमिट कार्ड है उनको जारी कर दिया गया है, प्रवेश पत्र को जारी कर दिया गया है। प्रवेश पत्र को किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी थी। अब यहाँ पर नई बात जो बताई जा रही है कि 136 सेंटर बढ़ाए गए, मतलब कि पहले जो सेंटर्स डिक्लेयर किए गए थे उसमें से 136 सेंटर्स और बढ़ा दिए गए हैं कोविड की वजह से। और इस बार जो आपकी परीक्षा होगी उसमें 17.5 लाख स्टूडेंट्स देंगे एग्जाम। कितने स्टूडेंट्स? 17.5 लाख स्टूडेंट्स एग्जाम देंगे। अब इस खबर को हम डिटेल में पढ़ लेते हैं। डिटेल में पढ़ने से पहले मैं आपको एक अपनी तरफ से एक बात बताना चाहता हूं कि देखिए, ज़्यादातर स्टूडेंट्स आप लोग के माइंड में क्या चल रहा है, आप लोग अपने एग्जाम को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज हो रहे हैं। अब अपने एग्जाम को लेकर कन्फ्यूज इसलिए हो रहे हैं कि आपको लगता है कि आपकी परीक्षा को पोस्टपोन कर दिया जाएगा, आपकी परीक्षा की तारीख को बढ़ा दिया जाएगा। जी हाँ, जैसे कि जो पहले टाइम टेबल जारी कर दिया गया था उसमें आपकी परीक्षा जो होना है वो 12वीं की परीक्षा 17 फरवरी से होना है। कब से होना है? 17 फरवरी से क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। ये टाइम टेबल आपके पास ऑलरेडी पहुंच चुका है। ऑफिशियल लेटर इसका जारी कर दिया गया था कि 17 फरवरी से आपकी परीक्षा होना है, ठीक है। उसके बाद बीच में कोरोना आ गया। अब कोरोना की वजह से ये जो थर्ड वेव चल रही है, थर्ड वेव की वजह से अब सारे ही के सारे स्टूडेंट्स ये गेस कर रहे हैं, ये एक्सपेक्ट चल रहे हैं कर रहे हैं कि आपकी परीक्षा है वो परीक्षा की तारीख में चेंजेस किया जाएगा। आपकी परीक्षा मार्च में जा सकती है या अप्रैल में जा सकती है, या फिर एक और कंफ्यूजन क्रिएट किया गया है कि जो टर्मिनल और हाफ ईयरली की जो नंबर आपको ऑनलाइन फीड करने के लिए कहा गया था, जो मतलब स्कूल से तिमाही और छमाही के जो मार्क्स आपके मांगे गए हैं जो ऑनलाइन अपलोड किए जा रहे हैं, तो आप ये भी मानकर चल रहे हैं कि कहीं ऐसा तो ना होगा कि आपकी जो परीक्षा है तो परीक्षा को कैंसिल करके आपका जो रिजल्ट है टर्मिनल और हाफ ईयरली एग्जाम के बेसिस पर आपका रिजल्ट बना दिया जाए। मतलब कि बिना आपके एनुअल एग्जाम को लिए आपका जो टर्मिनल रिजल्ट रहा है, जो हाफ ईयरली एग्जाम का रिजल्ट रहा है, उसके बेसिस पर आपका रिजल्ट तैयार कर दिया जाए। ये सारी बातें आपके माइंड में चल रही है। ये ये बात मुझे बिल्कुल पता है कि आपके माइंड में ये सारी चीज़ें चल रही है, इसलिए आपकी जो स्टडी है वो बहुत ज़्यादा स्लो हो गई है। जी हाँ, लास्ट में स्टडी आपकी बहुत ज़्यादा स्लो हो गई है। तो अब एक चीज़ मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ कि देखिए, अभी बोर्ड की तरफ से ऐसा कुछ ऑफिशियल लेटर जारी नहीं हुआ है, बस ये सब मान के चल रहे हैं, ये बस हवा हवा में बातें चल रही हैं। अभी बोर्ड की तरफ से ऐसा फाइनल डिसीजन नहीं लिया गया है। अभी हमें सिर्फ वही मानना है और अपनी स्टडी उसी तरीके से करना है कि जो 17 फरवरी से आपके एग्जाम होना है, उस 17 फरवरी की डेट जो जारी की गई है तभी आपकी परीक्षा होगी। उसके लिए बोर्ड ने अपनी पूरी तैयारी करके रखी है, तो आप भी अपनी तैयारी करिए। आप अपनी तैयारी में बिल्कुल भी डिले मत करिए बच्चों। जो आप पहले स्टडी कर रहे थे आप उसी लेवल से अपनी स्टडी को करते रहिए और अब इस लेवल को, इस न्यूज़ को आप डिटेल में पढ़ लीजिए।
देख लीजिए यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि एमपी बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं सत्रह फरवरी से इस बार ऑफलाइन मोड पर होंगी। क्या होंगी बच्चों? ऑफलाइन मोड पर होंगी, ठीक है। इसके मंगलवार को स्टूडेंट को प्रवेश पत्र जारी कर दिए गए हैं। दोनों कक्षाओं के इस बार लगभग साढ़े सत्रह लाख स्टूडेंट एग्जाम में शामिल होंगे। बोर्ड ने कोरोना संक्रमण को देखते हुए पिछले वर्ष की अपेक्षा एक सौ छत्तीस सेंटरों का इजाफा किया है, इजाफा मतलब कि बढ़ोतरी की है। इस तरह लगभग चार हज़ार सेंटो, तो चार हज़ार नहीं होगा, यहाँ पे चार हज़ार होगा, ठीक है। थोड़ा सा करेक्शन कर लेना, कभी पेपर वाले भी गलती कर जाते हैं, चलता रहता है। चार हज़ार सेंटरों में परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। इन परीक्षाओं को लेकर बोर्ड ने तैयारी लगभग पूरी कर ली है, ठीक है। बोर्ड ने इस बार बढ़ते कोरोना संक्रमण और बीते दो सालों के अनुभव को देखते हुए सेंटर बढ़ाने का निर्णय लिया, ठीक है। ये प्लस पॉइंट, देखिए इस तरफ से आपको इसको पढ़ेंगे तो क्या लग रहा है आपको, क्या लग रहा है आप खुद गेस कर सकते हैं कि बोर्ड ने इस बार सेंटर बढ़ाने का फैसला लिया है ताकि परीक्षा सेंटर पर परीक्षार्थियों के बीच उचित दूरी का पालन किया जा सके। वहीं बोर्ड ने परीक्षा के समय में डेढ़ घंटे का बदलाव किया है। विद्यार्थियों की परीक्षा सुबह दस से दोपहर एक बजे तक होगी। विद्यार्थियों को डेढ़ घंटे पहले सुबह साढ़े आठ बजे तक सेंटर पर पहुंचना होगा। इससे उनकी थर्मल स्क्रीनिंग हो सकेगी। विद्यार्थियों को परीक्षा में मास्क पहनना अनिवार्य होगा और उन्हें सैनिटाइजर और पानी की बॉटल भी साथ लाना होगा। इसके बाद कहना है कि बोर्ड की गत वर्ष की परीक्षाओं में तीन हज़ार आठ सौ चौंसठ परीक्षा सेंटर बनाए गए थे। इनमें दसवीं बारहवीं की परीक्षा का आयोजन किया गया था। एग्जाम पैटर्न में बदलाव, तो एग्जाम पैटर्न के बारे में तो बाद में करेंगे, ये तो चीज़ को मैंने आपको पहले ही बता दिया था। तो देखिए ये पॉजिटिव खबर है और पॉजिटिव खबर तो होना ही चाहिए। दूसरी बात ये है कि अभी ऐसा कोई ऑफिशियल लेटर नहीं आया है कि आपकी एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन हो रहा है, क्योंकि देखिए आप जो मान के चल रहे हैं वो मानना एक अलग बात है और ऑफिशियल लेटर जारी होना एक अलग बात है। तो हम तब तक नहीं मानेंगे जब तक कि ऑफिशियल लेटर जारी नहीं होगा। तो ऑफिशियल लेटर अगर जारी हो जाएगा तो हमें कन्फर्म हो जाएगा कि आपकी परीक्षा की डेट को बढ़ाया जा रहा है, पोस्टपोन किए जा रहे हैं, फरवरी में ना होकर आपके एग्जाम जो है वो अप्रैल में जा सकते हैं, जा रहे हैं या फिर मार्च में जा रहे हैं। लेकिन इसके लिए ऑफिशियल नोटिस तो आएगा, तभी हम इसको मानेंगे। और बोर्ड की तरफ से जो ऑफिशियल लेटर जारी हुआ है वो आपका टाइम टेबल जारी हुआ है, ठीक है। और टाइम टेबल के बाद ऐसा कुछ नहीं है कि आपकी परीक्षा को कैंसिल किया जा रहा है या आपकी परीक्षा के टाइम टेबल को चेंजेस किया जा रहा है, डेट बढ़ाई जा रही है। ये सिर्फ आप मान के चल रहे हैं क्योंकि कोरोना बढ़ रहा है तो ठीक है, कोरोना बढ़ रहा है ये बात तो सच है, हम इसको नकार नहीं सकते हैं। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हम हाथ पे हाथ रखकर बैठ जाएं और अपनी स्टडी को रोक दें और एग्जाम आपके सर पर आ जाए और बिल्कुल आपकी परीक्षा आ जाए, क्योंकि बोर्ड ने एक तरफ अपनी परीक्षा की तैयारी को कर रखा है और जो आपके टर्मिनल और हाफ ईयरली एग्जाम जो बोर्ड ने मांगे, एग्जाम्स के जो मार्क्स बोर्ड ने स्कूलों से मांगे थे वो प्लान बी है। तो प्लान बी भी तैयार है, प्लान ए भी तैयार है, लेकिन बोर्ड जो फोकस कर रहा है वो प्लान ए की तरफ कर रहा है। तो ऐसा ना हो कि आप अपने प्लान बी को सोच के चल रहे हो, प्लान बी को सोच के ये चल रहे हो कि आपकी परीक्षा की डेट को बढ़ाया जाएगा या फिर आपके टर्मिनल और हाफ ईयरली के एग्जाम, हाफ ईयरली के मार्क्स के बेसिस पर आपका रिजल्ट तैयार कर दिया जाएगा। उसको सोचकर चलकर आप अपनी स्टडी को रोक लें और आप स्टडी करना बंद कर दें और परीक्षा आपके सर पर आ जाए और आप फिर सिर्फ पछताने के सिवा आपके हाथ में कुछ भी ना लगे। इसलिए बच्चों ऐसा करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से करते रहिए। जो भी कुछ नया अपडेट आता है हम आपको सबसे पहले सटीक जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा देंगे, लेकिन ऑफिशियल नोटिस जारी होगा तब तक आप अपनी परीक्षा की तैयारी करते रहिएगा, अपनी स्टडी को रोकिएगा नहीं, ठीक है। तो आपकी जो लर्निंग है वो लर्निंग कभी रुकनी नहीं चाहिए। बस यही कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर बताना थी। तो ये आप इस न्यूज़ को देख लीजिए, इस कटिंग को देख लीजिए और आगे जो भी कुछ नया अपडेट आता है उसके बारे में जानकारी हमारे चैनल के जरिए से आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। Thanks for watching.